इसमें चित्रण के अंतरगत आज हम सीखते हैं केला बनाना केला ध्यान रहे 15 सिंटीमेटर से कम नहों तो सब्सक्राइब एक सीधी रेखा ले सकते हैं सीधी रेखा लीजिए यह काफी सरल है अब यहां से नीची थोड़ा सा इसको अलका कर्व लें दीजिए और यहां पर भ ओभत पर यहां वाखे एक आरप जोड़ देते हैं लिए आपके सामने केल आखरिती समझ में भीएं uniqu अब क्या सा्विंगे यहां से हम लोग यह दे लाईनम आगे बढ़ते हुए इसको यहां पर जोड़ देते हैं बहुती सलल तरीके से आप देखेंगे एक केला की आकरिती बन चुकी है ध्यान रहे 15 सिंटीमीटर से चित्रा पकम नहों अब इसको बनाने के बाद इसमें हम लोग सेट करते हैं सेट कारे के लिए ध्यान रहे वह 4B या 6B का प्रियोग करते हैं हम लोग यहां से इस रेखा प द्यान रहे इसमें चित्रा जो है वो कच्छा 9 10 11 12 के खंडख हमें आता है और यह जो है काफी अच्छे मार्श दिलाता है तो हमें ध्यान रहे चित्रा प्रक्रतिक तौर पर करना है प्रक्रतिक अंकन हो दिखने में यह हूँ बहु जैसा लगे यह चित्रा बनाने के बाद हमको ऐसा नहों कि कोई पहचानी क्या है उस तुरण समझ में आ जाना चाहिए कि आपने जो बनाया है वो सामने दिख रहा है अब इतना बनाने के बाद इसको हम रुक्षेट करते हैं इस तरह से बहुत ही सॉफ्ट ली पेंसल चलाते हैं फिर यहां से आप सीड़ करें इस तरह से अब इक रहा है इस तरह से आप देख रहे हैं कि आप सामने केला जो है केला की अकृति इस दिन स्पष्ट हो रही है को डार्क जो है जहां जैसी आप सकता होती है छाय आपकास को दर्शाना है इस तरह से यह पसेड़ करते हैं इस तरह से आप सकता है इस तरह से इन देखेंगे के मारा जो है केला बन चुका है और कहीं कहीं पर यह जो पका पका वारा भाग दिखता है जिसको चित्ती बोलते हैं केले की उसको आप दर्साएं इस से क्या होगा कि चित्र में आपके प्राक्तिक तरह समझ में आएगे नेचुरल जैसा समझ में आएगा इस तरह से कहीं कहीं पर आप यह चीजें बना देते हैं जिसको केले की करते हैं चित्ती पड़ी हुई है यह बिल्कुल आपके सामने पका हुआ केला शेट के साथ इसको आप लोग देख सकते हैं शेट के उपरान काफी अच्छा लग रहा है दिखने में इसको आप लोग बनाने का प्यास करें और बनाने के बाद आप लोग को जो भी चित्तर बनाएं आप यहां समन में ने आए कमेंट करके आप लोग खूश सकते हैं